हमेशा याद रखिए कि ट्रेडिंग में हमेशा टाइम नहीं देना है, आपको एनालिसिस में ज़्यादा टाइम देना है। जब तक आप एनालिसिस नहीं करोगे, जब तक आप मार्केट स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश नहीं करोगे, सप्लाई डिमांड जोन को नहीं समझने की कोशिश करेंगे, सिर्फ ट्रेडिंग एक गैम्बलिंग बनकर रह जाएगा, कोई ग्रोथ नहीं आएगा। वेलकम ट्रेडर्स, मार्केट में बहुत इंटरेस्टिंग एक चार्ट पैटर्न डेवलप हो रहा है जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है। देखिए, लास्ट टाइम मैंने बताया था कि ये जोन बहुत अच्छा सपोर्ट जोन है, यहाँ पर मार्केट रिएक्ट किया है बार बार। यहाँ आते ही मार्केट रिएक्ट तो कर रहा था, लेकिन कहीं ना कहीं वीकनेस शो हो रहा था। मार्केट ऊपर जाने के बाद भी एक सेलिंग आ रहा था। ये जोन टूटते ही मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग सेलिंग आना चाहिए था और अब ये जोन टूटा था, टूटने के बाद पुल बैक लेके एक नीचे साइड में आना चाहिए था, एटलीस्ट यहाँ तक, जो कि नहीं आया है। मार्केट में अभी बाय ऑन डिप्स का स्ट्रेटेजी चल रहा है। बहुत सारे म्यूचुअल फंड अपना कैश इन हैंड में रखे हैं कि मार्केट में करेक्शन आने वाला है, वो हर एक लेवल में जाके बाई करेंगे। जितने भी लेवल्स हैं वहाँ पर जाके बाई करना स्टार्ट कर रहे हैं। मार्केट इस जोन को पहले तोड़ा था और ब्रेकआउट होने के बाद पुल बैक लेके डाउन साइड आना चाहिए था, नहीं आया और ब्रेकआउट फेल हो चुका है। मार्केट इस जोन के ऊपर खुले फिर ऊपर गया है। तो ये जोन हमारे लिए अभी सबसे इम्पोर्टेंट जोन है। इसको तोड़ने से ही मार्केट एक बहुत बड़ा फॉल आ सकता है यहाँ तक। और ये जोन अभी हमारे लिए बहुत स्ट्रॉन्ग जोन है नेक्स्ट वीक के लिए। ये और ये जोन, यहाँ पर शूटिंग स्टार जैसा कैंडल आपको दिख रहा है टू आवर्स में ट्रेडर्स अपना प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। अगर नेक्स्ट वीक में मार्केट इस जोन में कंसोलिडेशन के बाद ऊपर साइड में ब्रेक करता है तो शॉर्ट कवरिंग रैली एक आएगा। हम लोग यहाँ फर्स्ट टारगेट और सेकंड टारगेट नेक्स्ट वीक में यहाँ तक। इसके बियॉन्ड नेक्स्ट वीक क्या अभी इलेक्शन के आसपास इसके बियॉन्ड मार्केट जाने का चांसेस बहुत कम है। लेकिन अगर डाउन साइड में मार्केट आता है इस जोन में फिर से बाइंग आएगा और यहाँ आते ही मार्केट में सेलिंग आने का चांसेस है। और ये जोन अगर मार्केट तोड़ देता है तो जैसे आपको बताया कि यहाँ और यहाँ तक आ जाएगा। हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि मार्केट इस जोन के आसपास कहीं खुले और यहाँ पर कंसोलिडेशन एक दो दिन बिताए तो थर्सडे, वेडनेसडे, थर्सडे या फ्राइडे को मार्केट में कोई भी साइड में एक मोमेंटम आएगा। यहाँ आते ही आपको बाइंग के लिए सोचना है, यहाँ जाते ही मार्केट को सेलिंग के लिए सोचना है विथ स्ट्रॉन्ग स्टॉप लॉस, क्योंकि मार्केट अभी बहुत ज़्यादा वोलाटाइल है और वोलाटिलिटी के कारण बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना अभी बहुत ही ज़्यादा खतरा हो सकता है, क्योंकि न्यूज़ अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा चल रहा है और आने वाले वीक और आने वाले मंथ में अभी न्यूज़ चलता रहेगा। कुछ महीना तक ये वोलाटिलिटी बर्दाश्त हम लोगों को करना पड़ेगा और वोलाटिलिटी है जो ट्रेडर को एक्चुअल में ट्रेड का अपॉर्चुनिटी बनाता है। मार्केट अगर डायरेक्टली गैप डाउन खुल जाता है तो अप साइड में आएगा, यहाँ आने से भी अप साइड में आएगा और यहाँ आने से भी डाउन साइड में आएगा। तो ये जोन में डाउन आएगा, ये जोन में डाउन आएगा और नीचे साइड में कहीं पर भी खुले मार्केट एक अप साइड मूव देगा।
उसके बाद आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस का बेसिक लेके समझना है। ये अगर कोई सपोर्ट या रेजिस्टेंस है, मार्केट अगर पहले इसमें कंसोलिडेशन करके ब्रेक किया, ब्रेक करके उसको एक बार टच करने आता है, पुल बैक लेता है, वहाँ से फिर उसको ब्रेक हो जाना चाहिए। अगर ये नहीं हुआ तो ये ब्रेकआउट फेल मानता हूँ, और मैं हमेशा मानता हूँ कि ब्रेकआउट से ज़्यादा स्ट्रांग मूव ब्रेकआउट फेल में देता है। कहीं ना कहीं यहाँ पर ब्रेकआउट फेल हुआ है, तो ये जोन अभी बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट जोन बन जाता है। वहाँ मार्केट एक स्ट्रॉन्ग अप मूव दिखा सकता है। अगर इस जोन के कंसोलिडेशन किया तो यहाँ तक हम लोग फिर से मार्केट को शायद एक दिन देखेंगे आने वाले एक या दो हफ्ते के अंदर में। तो नेक्स्ट वीक में थोड़ा सेफ रहिए, कंसोलिडेशन होने दीजिए मार्केट को, उसके बाद ब्रेकआउट में ट्रेड लीजिए, बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग अप या डाउन मूवमेंट मिल सकता है। तो साइकोलॉजी को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये साइकोलॉजी किस तरीके से बन रहा है, चार्ट पैटर्न और सप्लाई डिमांड जोन ब्रेक होने के बाद किस तरीके से रिएक्ट करना चाहिए अगर वो नहीं कर रहा है। एक चीज़ मैं हमेशा बोलता हूँ, अगर ब्रेकआउट हो रहा है तो बहुत अच्छा आप ट्रेड लीजिए। ब्रेकआउट होने के बाद अगर ब्रेकआउट फेल होता है उसमें आपको स्टॉप लॉस जाएगा, लेकिन लेकिन ब्रेकआउट फेल को आपको कभी भी हाथ से जाना नहीं जाना चाहिए। यहाँ पर ब्रेकआउट फेल हुआ था, मार्केट इस जोन में आया, उस लेवल को तोड़ा और मार्केट एक स्ट्रॉन्ग अप मूव दिया था। मार्केट में जैसे जैसे लेवल्स में मार्केट आता रहेगा और मार्केट में बहुत अच्छा अप मूव आता रहेगा, क्योंकि लोग अपने पैसे को फ्री करके बैठे हुए हैं कि मार्केट में बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी आएगा बाइंग करने के लिए आने वाले कुछ महीनों में इलेक्शन के आसपास। और अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।